नमस्कार, स्वागत है आपका news world india में, आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी।
और मैं हूं आपके साथ काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका जन की बात में। आज बहुत दिनों बाद हम जन की बात कर रहे हैं और आज जन की बात इसलिए क्योंकि बात ही कुछ ऐसी है, बात है देश के भविष्य की। वो ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि जो आज के युवा हैं वो आने वाले कल का भविष्य है और आने वाला कल कैसा होगा भारत का, इस पर लगातार हम चर्चा कर रहे हैं। बहुत महीने से हो रही थी, चाहे वो पेरेंट्स हो, चाहे वो बच्चे हो, चाहे वो सरकार हो, मंथन लगातार हो रहा था। लेकिन मंथन ये कल खत्म हो गया, पूर्ण विराम लग गया जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चर्चा की और चर्चा के बाद ये कह दिया कि सीबीएसई जो बारहवीं के बोर्ड एग्जाम्स होने हैं वो रद्द कर दिए जाएंगे। उसके बाद अब आगे क्या होगा, बच्चों का भविष्य कैसे बनेगा, क्योंकि दसवीं के बोर्ड के एग्जाम कैंसिल हुए। ठीक है, मान लीजिए दसवीं के बच्चों के पास ग्यारहवीं की अभी पढ़ाई है, वो ग्यारहवीं करेंगे, उसके बाद बारहवीं आता है, उसके बाद फिर कॉलेज आता है। लेकिन जो बारहवीं के स्टूडेंट्स हैं उनका अब आगे क्या होगा, कैसे उन्हें एडमिशन मिलेगा, कैसे उनका रिजल्ट आएगा, क्या फॉर्मेट होगा आगे अगर वो अब्रॉड जाना चाहते हैं, क्योंकि कई ऐसे पेरेंट्स हैं जो अपने बच्चों को विदेश पढ़ने भेजना चाहते हैं, उन्हें एडमिशन कैसे मिलेगा। तो इन्हीं सवाल जवाब के इतर ये पूरी चर्चा रहेगी। जन की बात में आपकी बात हो रही है। इन स्टूडेंट्स का मैं जिक्र करूं उससे पहले मैं आपका ध्यान थोड़ा सा पीछे लेकर जाना चाहती हूं। ध्यान एसएससी जीडी कांस्टेबल 2018 के अभ्यर्थियों की तरफ। वो इसलिए क्योंकि वो भी दसवीं पास थे, बारहवीं पास थे। उनका भविष्य आपने देखा, हमने दो महीने कंटिन्यू पारुल दिखाया कि उनके भविष्य किस तरह से दिल्ली की सड़कों पर रुंधता हुआ नजर आया। वो अपनी लगातार वर्दी की मांग करते रहे, अपनी नौकरी की मांग करते रहे, लेकिन नौकरी नहीं मिली। नौकरी मिलना तो बहुत दूर की बात है पारुल, उन्हें तो आश्वासन तक नहीं मिला। और इसी तर्ज पर अब एक बहुत बड़ा तबका तैयार हो रहा है, वो है बारहवीं के स्टूडेंट्स जो इस साल परीक्षाएं देने वाले थे, चाहे वो सीबीएसई की हो, चाहे वो अन्य राज्यों के बोर्ड की हो। हालांकि अभी दूसरे राज्यों के बोर्ड ने फैसला नहीं लिया है, लेकिन इस पर मंथन लगातार जारी है कि राज्य सरकारें अब क्या करने वाली हैं, अलग-अलग राज्यों में क्या फैसला लिया जाएगा, क्या सीबीएसई की तरह बाकी बोर्ड भी कैंसिल हो जाएंगे, क्योंकि कुछ टीचर्स भी खुश हैं। सुबह से ही, या मैं कहूँ कि कल से ही काफी ट्रेंड कर रहा है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो बेहद खुश हैं, खुशी मना रहे हैं, मीम्स बना रहे हैं और Twitter पर ये मीम्स ट्रेंड भी कर रहे हैं। लेकिन जिस बच्चे ने पूरी साल मेहनत करी, मेहनत करके उसने सोचा कि वो टॉपर लिस्ट में आएगा, अखबार में उसकी फोटो छपेगी और उसके माता-पिता को गर्व होगा, गर्व होने के साथ-साथ पूरे मोहल्ले में लोग उसकी वाहवाही करेंगे और उसकी मम्मी मिठाई बांटेगी, वो सपना तो अधूरा रह गया।
जो 40 से 60 प्रतिशत लाने वाले बच्चे हैं उसी में इनका नाम भी शामिल हो जाएगा टॉपर्स का। तो मेहनत करके जो बच्चा आगे बढ़ना चाहता था वो भी पीछे रह जाएगा, जो ना मेहनत करके आगे बढ़ने वाला था वो तो खैर पीछे ही है, क्योंकि आपने पास तो सब कर दिए, लेकिन आगे इनके भविष्य पर कहीं ना कहीं एक खतरा मंडराता हुआ पारुल जरूर नजर आ रहा है।
बिल्कुल काजोल, और देखिए सबसे बड़ा सवाल इस समय यही है कि रिजल्ट किस बेसिस पे आएगा, क्योंकि देखिए कई सूत्रों के हवाले से जानकारी ये मिल रही है कि रिजल्ट जो बनेगा वो दसवीं, नौवीं और ग्यारहवीं के इंटरनल एग्जाम्स के हिसाब से रिजल्ट बना दिया जाएगा। लेकिन देखिए काजोल, रिजल्ट आएगा उन बच्चों के लिए तो ये रिजल्ट ठीक होगा जो पढ़ाई में कुछ बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाते हैं, पढ़ाई में मन नहीं लगा पाते, उन लोगों के लिए तो बहुत अच्छी बात है कि उन्हें पास कर दिया जाएगा। लेकिन ऐसे बच्चे जो सपने देख रहे थे कि वो अपने स्कूल को या अपने शहर को, अपने राज्य को टॉप करेंगे, उनके लिए सबसे ज़्यादा परेशानी इस समय है, क्योंकि पिछले एक साल से वो मेहनत कर रहे थे और इंतज़ार कर रहे थे कि बारहवीं की परीक्षा होगी तो वो बहुत अच्छे अंक लाएंगे, बहुत अच्छे मार्क्स लाएंगे, अपना नाम रोशन करेंगे, अपने पेरेंट्स का नाम रोशन करेंगे, स्कूल का नाम रोशन करेंगे। लेकिन अब वो सपना उन सभी बच्चों का अधूरा रह गया। वो इसलिए क्योंकि अब एग्जाम नहीं होंगे। हालांकि देखिए केंद्र सरकार, प्रधानमंत्री मोदी ने जब कल ये फैसला सुनाया था कि परीक्षाएं रद्द कर दी गई हैं, उसके बाद उन्होंने ये ज़रूर कहा था कि जो बच्चे स्टूडेंट्स अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं होंगे वो बाद में एग्जाम दे सकेंगे। लेकिन उसके बाद भी काजोल कहीं ना कहीं जो एक मन में सवाल रहेंगे और एक जो इच्छा रहेगी बच्चों की वो पूरी नहीं होगी, क्योंकि देखिए आप अभी जिस हिसाब से रिजल्ट बनेगा नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं के असेसमेंट के हिसाब से, वो करने में भी दो महीने का वक्त जो है लगेगा और अभी जून का महीना चल रहा है, दो महीने लगा लीजिए अगस्त तक। ऐसे में काजोल अगर दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात करें तो जून के महीने में कट ऑफ दिल्ली यूनिवर्सिटी की आनी शुरू हो जाती है और एडमिशन जुलाई अगस्त में शुरू हो ही जाते हैं। लेकिन ऐसे में जब अब जून का महीना अगस्त तक रिजल्ट आएगा तो बच्चों को एडमिशन किस हिसाब से मिलेंगे? जो लोग इंजीनियरिंग, डॉक्टरिंग करना चाहते हैं उन लोगों को एडमिशन वो एग्जाम कब दे पाएंगे, और जो लोग फॉरेन जाना चाहते हैं वो किस तरह से एग्जाम देंगे, क्योंकि उसका प्रोसेस भी बहुत लंबा होता है और आपको अपनी मार्कशीट जमा करनी होती है, तमाम प्रोसेस होता है जिससे आपको गुजरना पड़ता है। तो ऐसे कई सवाल आज बच्चों के मन में उठ रहे हैं कि अब हम आगे आने वाले भविष्य में क्या करेंगे, आने वाले दिनों में क्या करेंगे, क्योंकि सरकार ने कह दिया। हालांकि काजोल देखिए कोरोना की तीसरी लहर बच्चों पर ज़्यादा प्रभावी रहेगी, इसी को देखते हुए फैसला लिया गया, सही भी है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ और विकल्प भी इसका ढूंढना चाहिए था, क्योंकि सीधा तौर पर यह कह देना कि रद्द कर दी गई परीक्षा, जो बच्चे बहुत सारे सपने देखे हुए थे जिन्होंने आगे कॉलेज, बड़े-बड़े कॉलेजों में एडमिशन लेने के, वो कहीं उनके टूटते हुए नजर आ रहे हैं। क्योंकि अगर हम दिल्ली यूनिवर्सिटी की कट ऑफ की बात भी करें तो काजोल, दिल्ली यूनिवर्सिटी की कट ऑफ बहुत हाई जाती है। अब कंपटीशन और ज्यादा बढ़ जाएगा तो इससे ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि कट ऑफ अब किस हिसाब से जाएगी, यानी एडमिशन मिलने में भी बच्चों को बहुत सारी परेशानियां होंगी। और काजोल ने भी जिक्र किया था कि भविष्य जो है देखिए अब खतरे में नजर आ रहा है, क्योंकि एसएससी जीडी का मुद्दा हम खुद पिछले दो महीने हमने उठाया था, एसएससी जीडी 2018 के बच्चों का मुद्दा, लगातार वो दो महीने दिल्ली की सड़कों पर रहे थे, एग्जाम भी दिए उन्होंने, क्वालिफाई भी हुए, सब कुछ पास कर लिया, लेकिन उन्हें ज्वाइनिंग नहीं दी गई, सरकार ने उनकी बात नहीं सुनी। जब पढ़ लिख कर वो स्टूडेंट्स अलग अलग राज्यों से दिल्ली पहुंचे थे, उन्हें ज्वाइनिंग नहीं दी गई, लेकिन जो स्टूडेंट्स अब परीक्षाएं ही नहीं दे पाएंगे बारहवीं की, वो आगे क्या करेंगे? सबसे बड़ी बात यही है, सबसे बड़ा सवाल यही है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी अभी हर किसी बच्चे के, हर किसी स्टूडेंट के मन में सवाल ये उठ रहा है कि एग्जाम का जो रिजल्ट आएगा वो किस बेसिस पे होगा, क्योंकि ये तो कह दिया गया है कि अगर आप रिजल्ट से संतुष्ट नहीं होंगे दोबारा एग्जाम दे देंगे, लेकिन उसमें भी एक शर्त रख दी गई है कि आप एग्जाम देंगे वो भी तब जब कोरोना से स्थिति सही हो जाएगी। काजोल देखिए, एसएससी जीडी की बात कर लें या फिर सीबीएसई के बच्चों की बात कर लें, अब इनका एग्जाम कैंसिल हो गया, रद्द हो गया, एसएससी जीडी के बच्चे भी सड़कों पर हैं, हर रोजाना बेरोजगारी का ग्राफ भी लगातार बढ़ता जा रहा है। अगर आज की बात करूं तो centre for monitoring Indian economy की रिपोर्ट आई है सामने, जिसमें ये कहा गया है कि कोरोना के समय में पिछले एक साल में एक करोड़ से ज्यादा लोग बेरोजगार हुए हैं। यानी कि काजोल, इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि बेरोजगारी की दर हमारे देश में किस तरह से बढ़ रही है।
बिल्कुल पारुल, और इसमें बहुत सारे पॉइंट्स निकलकर सामने आए हैं। जो भी बातें आपने अब तक कही इसमें बहुत पॉइंट्स हैं। एक एक पॉइंट्स मैं गिनाऊंगी। सबसे पहले मैं सबसे लास्ट पॉइंट को पकड़ती हूँ। ये पॉइंट था बेरोजगारी का। देखिए, आपने अभी जिक्र किया कि एक साल में करीब एक करोड़ से ज्यादा लोग जो हैं वो बेरोजगार हुए हैं। अगर मैं थोड़ा सा और पीछे जाऊं तो बीते तीस सालों में ये साल ऐसा है, ये महीना ऐसा है जो अभी बीता है मई, सबसे ज्यादा जो बेरोजगारी की दर है ना वो बढ़ी है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हम जो सोच रहे हैं कि जो आगे जाके भारत की अर्थव्यवस्था फाइव ट्रिलियन होगी या फाइव बिलियन होगी, जो भी है वो कैसे होगी, सवाल ये सबसे बड़ा है। दूसरा ये कि सिर्फ बच्चों के भविष्य का सवाल नहीं है, सवाल उन माँ-बाप का है। बहुत माँ-बाप ऐसे हैं जो बच्चों पे पूरी तरह से मेहनत करते हैं, बच्चे तो पढ़ते ही हैं, साथ साथ में माँ-बाप भी उन्हें पढ़ाते हैं, अपनी नींद खराब करते हैं। कुछ ऐसे हैं जो ऑफिस जाते हैं, ऑफिस से आकर अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, ट्यूशन्स की महंगी फीस देते हैं, मोटी-मोटी रकम देते हैं ट्यूशन पढ़ाने को लेकर, अच्छे से अच्छा उन्हें एजुकेशन मिले इसको लेकर लगातार जो माँ-बाप हैं वो सपने बुनते हैं, चाहे विदेशों में पढ़ने भेजना हो या फिर अच्छी यूनिवर्सिटी की तलाश करना हो। पारुल ने अभी दिल्ली यूनिवर्सिटी का जिक्र किया। देखिए, सिर्फ दिल्ली यूनिवर्सिटी ही नहीं, तमाम बड़ी इंडिया की ऐसी यूनिवर्सिटीज हैं जो अब दो महीने में कट ऑफ निकालती है। हालांकि सवाल ये भी है कि कट ऑफ वो निकालेगी कैसे, क्योंकि ये यूनिवर्सिटी भी जानती है कि कोरोना क्राइसिस है, तो क्या कट ऑफ अभी निकलेगी या फिर अगस्त में निकलेगी या फिर सितंबर में जाकर निकलेगी, क्योंकि सितंबर तक भी कट ऑफ निकलती है दिल्ली यूनिवर्सिटी की जो पेंडिंग में रहती है।
ऐसे में क्या पारुल ये कहा जाए कि आने वाला साल भी कहीं ना कहीं बच्चों का बर्बाद होगा, क्योंकि दो तीन महीने की फिर पढ़ाई रह जाएगी। जब सितंबर में कट ऑफ निकलेगी, बच्चों के एडमिशन्स होंगे, जो बच्चे पेपर देना चाहते हैं अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं होंगे वो बच्चे पेपर देंगे, उसके बाद कब रिजल्ट आएगा, कैसे क्या चीज़ें होंगी, ये बहुत सारे सवाल हैं। ऐसे में अब ये सोचना होगा कि आगे राज्य सरकारें क्या फैसला लेती हैं। जो बच्चे बहुत, देखिए हम ये नहीं कह रहे कि वो बच्चे पढ़ते नहीं हैं या पढ़ना नहीं चाहते हैं या पढ़ने में रुचि नहीं रखते हैं, बहुत सारे, सबका अपना अपना अलग अलग टैलेंट होता है। ज़रूरी नहीं है कि कोई बच्चा टॉप करे। कुछ बच्चे ना पढ़ के भी बहुत सारी चीज़ों में ऐसा कर जाते हैं कि इतिहास में अपना नाम दर्ज करा देते हैं। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। सचिन तेंदुलकर उनमें से एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। और अगर हम Facebook के ऑनर की बात करें, मार्क जुकरबर्ग की, तो वो भी एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। ये बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, लेकिन नामी लोगों में से एक हैं। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि भारत का भविष्य अब कैसा होगा। कंपटीशन की बात पारुल ने करी, कंपटीशन वाकई बहुत बढ़ जाएगा, वो भी वर्ल्ड लेवल पर। सिर्फ इंडिया की बात नहीं हो रही है पारुल, वर्ल्ड लेवल पर। अगर गूगल की मैं बात करूं तो गूगल में जो काम करने वाले कर्मचारी हैं ज़्यादातर भारतीय हैं, हर चौथा व्यक्ति वहां पर भारतीय है। तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि भारत में जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो फॉरेन में जाकर अच्छी-अच्छी कंपनीज में, गूगल जैसी कंपनी में काम करते हैं, उनका नाम होता है। लेकिन जब कंपटीशन बढ़ जाएगा, देखिए कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने पढ़ाई नहीं की, बहुत सारे बच्चे ऐसे जिन्होंने पढ़ाई की, लेकिन वही रिजल्ट आएगा और उसके बेसिस पे उनका एडमिशन मिलना बहुत मुश्किल हो जाएगा अच्छी यूनिवर्सिटी में, तो वो अच्छी नौकरी करना चाहेंगे तो नौकरी उन्हें कैसे मिलेगी। ऐसे में अब ये फैसला सरकार को लेना है, राज्य सरकारों को, कि सीबीएसई के इतर जो दूसरे बोर्ड हैं क्या वो भी यही फैसला लेंगे जो कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐलान किया था, या फिर आगे जाके फैसले बदले जाएंगे। इसके अलावा बात ये भी है कि कोरोना क्राइसिस चल रहा है, कुछ पेरेंट्स ऐसे हैं, कुछ टीचर्स ऐसे हैं जो इस फैसले को बहुत अच्छा करार दे रहे हैं, क्योंकि पेरेंट्स का ये कहना है कि हमारे लिए हमारे बच्चे की जान बेहद कीमती है। लेकिन एक अच्छा ऑप्शन, अगर आप ऑनलाइन पढ़ाई कर सकते हैं तो ऑनलाइन एग्जाम्स भी हो सकते थे। पिछले साल भी कई ऑनलाइन एग्जाम्स हुए हैं। या फिर आप अपनी तैयारी, देखिए सिर्फ हाथ खड़े कर लेना, यहाँ मैं सरकार पर सीधे सवाल कर रही हूँ, सिर्फ हाथ खड़े करके ये बोल देना कि हम सीबीएसई बोर्ड के जो एग्जाम हैं ट्वेल्थ के वो कैंसिल कर रहे हैं, ये गलत होगा। आप उतनी पूरी तैयारी करिए। जब तमाम चीज़ें, यहाँ मैं जिक्र करूंगी केजरीवाल सरकार का, जब वो शराब ऑनलाइन डिलीवर करवा सकते हैं, इसको लेकर वो खुद कह सकते हैं कि अब दिल्ली में शराब जो है ऑनलाइन भी आप खरीद सकते हैं, तो आखिर पढ़ाई के साथ इतनी नाइंसाफी क्यों की जा रही है? पढ़ाई से तो देश का भविष्य बनेगा, और देश का भविष्य बनेगा तो आगे हम जिस तरह से विकासशील हैं तो विकसित होंगे। ऐसे में कैसे होगा फिर?
बिल्कुल, और और काजोल, इसी से कहीं ना कहीं ये भी सवाल खड़ा होता है कि जब अर्थव्यवस्था देखने के लिए आप शराब की दुकानें खोल देते हैं तो बच्चों के भविष्य के लिए क्यों कुछ नहीं कदम उठाए जाते? सिर्फ ये कह देना कि परीक्षाएं रद्द करा दी कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए, ये कहीं इंसाफ नहीं है स्टूडेंट्स के साथ, क्योंकि कुछ और विकल्प ज़रूर ढूंढ लेना चाहिए था सरकार को। और जिस तरह से आपने भी कहा ऑनलाइन परीक्षाएं, वो हो सकता था, बिल्कुल हो सकता था। हालांकि देखिए अगर ट्वेल्थ की बात ना करें तो एट्थ, सेवेंथ, सिक्स क्लास तक के तमाम बच्चे ऐसे हैं जो ऑनलाइन पिछले एक डेढ़ साल से ऑनलाइन ही एग्जाम दे रहे हैं, तो क्यों नहीं ट्वेल्थ की बोर्ड परीक्षाएं भी ऐसे ही करा देनी चाहिए थी। कहीं ना कहीं बच्चों के मन में थोड़ी तो संतुष्टि हो जाती।
बिल्कुल पारुल, यहाँ आप, आप अपनी पूरी बात करें उससे पहले एक और जिक्र मैं करूंगी। अगर पिछले साल की मैं बात करूं तो जेईई मेंस की परीक्षाएं हुई थी यूपी में, बहुत अच्छे तरीके से करवाई गई, तब भी कोरोना काल चल रहा था, ऐसा नहीं था कि कोरोना नहीं था।
जी बिल्कुल बिल्कुल
तो ऐसे इस व्यवस्था के साथ क्या सीबीएसई बोर्ड या फिर बारहवीं के एग्जाम्स नहीं कराए जा सकते? अरे यार, ऐसा तो नहीं है कि जगह नहीं है हमारे पास या टीचर्स की कमी है या कुछ जो हमारे स्कूल्स हैं, जो कॉलेजेस हैं वो बेहतर नहीं है, वहाँ पे बहुत अच्छे से सिटिंग अरेंजमेंट हो सकता है, बिल्कुल आराम से हो सकता है।
बिल्कुल। बिल्कुल कुछ ना कुछ अरेंजमेंट ऐसा करा देना चाहिए था, शिफ्ट वाइज एक दिन में तीन शिफ्ट में हो सकता था। अगर एक आ, क्लास के मतलब एक स्कूल में एक सेक्शन में 45 बच्चे हैं या 75 बच्चे हैं तो 50 50 25 25 बच्चों को करा के आप एक शिफ्ट के अकॉर्डिंग एग्जाम करा सकते थे। वो तरीके बहुत सारे थे, लेकिन साफ तौर पर ये एकदम से कह देना कि रद्द करा दी गई है परीक्षा, ये कहीं ना कहीं इंसाफ उन बच्चों के साथ है। क्योंकि देखिए काजोल, टेंथ की अगर बात करें तो टेंथ के examcancel हो जाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन ट्वेल्थ के बच्चों के साथ ये इंसाफ नहीं है कि एकदम से परीक्षाएं कैंसिल करा देना। क्योंकि देखिए टेंथ में पहले भी टेंथ के examcancel हुए, वो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि टेंथ में ऑलरेडी पहले भी ग्रेडिंग ही सिस्टम चलता आ रहा है। लेकिन ट्वेल्थ की परीक्षा होना, ट्वेल्थ का रिजल्ट, ट्वेल्थ के नंबर बहुत मायने रखते हैं आगे के भविष्य के लिए।
बिल्कुल, क्योंकि इसी पर भविष्य उनका पूरी तरह से निर्भर रहता है और यहीं से उनकी पहली सीढ़ी तैयार होती है। अगर पहली सीढ़ी मजबूत नहीं रहेगी तो मंजिल तक कैसे पहुंच पाएंगे?
बिल्कुल काजोल, और इसीलिए हम भी लगातार यही सवाल उठा रहे हैं। हालांकि अब ये जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐलान कर दिया ये तो बदलने वाला नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं इंसाफ उन बच्चों के साथ नहीं हुआ है जो अपने मन से परीक्षा देना चाहते थे, जो टॉप करना चाहते थे, अपना नाम रोशन करना चाहते थे, अपने शहर का, अपने माता पिता का, अपने स्कूल का नाम रोशन करना चाहते थे, उनके साथ इंसाफ ये नहीं हुआ है। फिलहाल के लिए इतना ही, आप देखते रहिए news world india.